Hello friends, myself Shabbir Hussain and you are watching Physio Talk. दोस्तों, आज की वीडियो में हम बात करने वाले हैं caffeine और एक्सरसाइज के बारे में। साथ ही आपको बताएंगे कि caffeine हमारी बॉडी में किस तरह वर्क करता है और कैसे हमारी बॉडी के अंदर फटीग और ड्राउजीनेस को कॉम्बैट करने के लिए caffeine हेल्पफुल होता है। तो इस वीडियो को एंड तक देखना बिल्कुल ना भूलें और अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और नीचे बेल आइकन को दबा लीजिए ताकि आपको हमारे आने वाली वीडियो के नोटिफिकेशंस मिलते रहें। साथ ही अगर आपने हमारे चैनल को अभी तक ज्वाइन नहीं किया है तो नीचे ज्वाइन बटन पर क्लिक करके हमारे चैनल को ज्वाइन कर लीजिए, क्योंकि बहुत सारी प्रीमियम वीडियोज़ हमारे चैनल पर मौजूद है जो कि सिर्फ हमारे चैनल मेंबर्स के लिए अवेलेबल है। तो चलिए शुरू करते हैं आज की वीडियो को। दोस्तों, caffeine जो कि naturally central nervous system stimulant है, ये हमारी बॉडी में सेंट्रल नर्वस सिस्टम को स्टिमुलेंट करता है। ये पाया जाता है कॉफ़ी बीन्स के अंदर, कुछ टी के अंदर, कुछ कोको बीन्स के अंदर और कई एनर्जी ड्रिंक्स हैं जिसके अंदर हमें caffeine देखने को मिलता है। दोस्तों, caffeine का जो कंजप्शन है वो लीगल है और वर्ल्ड वाइड एक्सेप्टेबल है। वर्ल्ड की majority of population daily consume करती है caffeine को। कुछ लोग इसको चाय के रूप में लेते हैं, कुछ लोग इसको कॉफ़ी के रूप में लेते हैं। एक स्टडीज़ के दौरान ये माना गया है कि वर्ल्ड की जो एडल्ट पॉपुलेशन है, नब्बे परसेंट जो एडल्ट पॉपुलेशन है वर्ल्ड की, वो कॉफ़ी को कंज्यूम करती है जिसके अंदर की caffeine होता है। Average two cup of coffee daily adult population consume करती है। दोस्तों, caffeine हमारी बॉडी को अलर्ट रखने में मदद करता है, हमारी फटीग को दूर करता है, हमारे शरीर से थकान दूर करता है और हमारा जो ड्राउजीनेस है, आलस है हमारे शरीर में से, उसको दूर करने में caffeine सबसे ज़्यादा हेल्पफुल होता है। अब बात करते हैं कि caffeine कैसे हमारी मेंटल एक्टिविटी को इन्हेंस करता है, हमारी टायर्डनेस को दूर करता है, किस तरीके से caffeine की वर्किंग होती है हमारी बॉडी के ऊपर। दोस्तों, caffeine बेसिकली हमारे बॉडी में क्या करता है, जो हमारे कैल्शियम चैनल्स है उसके रिलीज़ को बढ़ा देता है, जिससे स्ट्रॉन्गर मसल कॉन्ट्रैक्शन आपको देखने को मिलते हैं। साथ ही caffeine हमारे न्यूरोट्रांसमीटर को भी, चैनल को भी रिलीज़ करता है, जिसमें कि वो हमारे नॉरएड्रेनालिन और डोपामीन का प्रोडक्शन इन्हेंस कर देता है ब्रेन के अंदर ड्यूरिंग एक्सरसाइज और एथलेटिक एक्टिविटी। तो दोस्तों, इस तरीके से caffeine हमारे शरीर में वर्क करता है। अब बात करते हैं कि caffeine आपको किन किन प्रोडक्ट्स में देखने को मिलता है। दोस्तों, एक स्टडी के मुताबिक ये पता चला है कि caffeine कोका कोला की एक केन के अंदर आपको तीस मिलीग्राम caffeine देखने को मिलेगा। साथ ही रेड बुल की एक केन के अंदर आपको अस्सी मिलीग्राम caffeine देखने को मिलेगा।
दोस्तों, कितना कैफीन एक नॉर्मल एडल्ट के लिए सेफ माना जाता है? दोस्तों, उसकी अगर हम बात करें तो चार सौ मिलीग्राम कैफीन एक नॉर्मल एडल्ट को कंजप्शन अगर वो करता है दिन में तो वो सेफ माना जाता है। मतलब चार सौ मिलीग्राम से कम आपको कैफीन एक डे में, वन डे में कंज्यूम करना चाहिए। अब मैं आपको एक सरल भाषा में समझाऊं कि अगर आप four cup of coffee consume कर रहे हैं एक दिन में तो वो रफली इक्वल होता है चार सौ मिलीग्राम कैफीन के। तो आप ये अंदाज़ा लगा दीजिए कि अगर आप एक दिन में चार कप कॉफ़ी के पीते हैं तो उसमें चार सौ मिलीग्राम कैफीन आपके शरीर में जाता है, जो कि सेफर साइड पे नहीं है। आपको कैफीन इतना कंज्यूम करना चाहिए कि वो चार सौ मिलीग्राम से कम हो। दोस्तों, अब बात करते हैं कि कैफीन का इफ़ेक्ट हमारी बॉडी में क्या होता है। दोस्तों, पहले बात करते हैं हमारे हार्ट के ऊपर कैफीन का क्या इफ़ेक्ट पड़ता है। जैसे कि हमने बताया कि कैफीन हमारे कैल्शियम चैनल रिलीज़ को बढ़ा देता है, जिससे स्ट्रॉन्ग मसल कॉन्ट्रैक्शन डेवलप होते हैं, जिसकी वजह से हमारे हार्ट के अंदर जो हमारी हार्ट बीट है वो इन्हेंस हो जाती है। और साथ ही जो हमारे हार्ट की रिदम है, जो हमारे हार्ट बीट की जो रिदम है वो अल्टर हो जाती है, वो डिस्टर्ब हो जाती है, जिसकी वजह से एट्रियल फिब्रिलेशन आपको देखने को मिलता है, जिसमें हमारी जो हार्ट बीट है उसका रिदम सही तरीके से नहीं होता, रिदम डिस्टर्ब्ड हो जाता है। तो दोस्तों, जो लोग ज़्यादा कैफीन कंजप्शन करते हैं उनमें पाया गया है कि उनके अंदर एट्रियल फिब्रिलेशन देखने को मिला है। वहीं बात करें कि कैफीन का हमारे पल्मोनरी सिस्टम पर, हमारे लंग्स पर क्या इफेक्ट पड़ता है। दोस्तों, कैफीन बेसिकली ब्रोंकोडायलेटर का काम करती है, जिसकी वजह से क्या होता है, हमारे लंग्स के अंदर जो एल्वियोलर वेंटिलेशन है वो इंक्रीज़ हो जाता है और साथ ही हमारे लंग्स के अंदर टाइडल वॉल्यूम बढ़ जाती है, जिसकी वजह से जो हमारा रेस्पिरेशन है वो मोर एफिशिएंट हो जाता है ड्यूरिंग एक्सरसाइज या ड्यूरिंग एथलेटिक एक्टिविटी। तो ये माना गया है कि जब आप कैफीन का प्रोडक्शन करते हैं तो वो आपके हार्ट पर तो एक नेगेटिव इफेक्ट देता है, पर वो आपके लंग्स पर एक पॉजिटिव इफेक्ट देता है। यानी कि कैफीन का कंजप्शन जब आप करते हैं तो वो आपके हार्ट के लिए नुकसानदायक होता है, पर आपके जो पल्मोनरी सिस्टम है उसके अंदर वो पॉजिटिव पाया गया है, क्योंकि वो हमारे रेस्पिरेशन को एफिशिएंट कर देता है। तो आप देखिए, जब आप कोई एक्सरसाइज करेंगे या एथलेटिक एक्टिविटी कर रहे हैं, फॉर एग्जांपल आप रनिंग कर रहे हैं, स्विमिंग कर रहे हैं या कोई गेम आप खेल रहे हैं, उस दौरान अगर आपका रेस्पिरेशन एफिशिएंट होगा तो होगा क्या कि आपको लेस एक्सर्शन फील होगा, आपको उस एक्टिविटी के दौरान कम थकावट होगी, तो आप उस एक्टिविटी को ज़्यादा देर परफॉर्म करवाएंगे। तो कई एथलीट क्या करते हैं, जब अपने स्पोर्ट्स को खेलते हैं तो उससे पहले वो कैफ़ीन या कॉफ़ी पीते हैं ताकि उनका जो एंड्योरेंस है वो ज़्यादा लंबे समय तक चले, जो उनकी एक्टिविटी है वो ज़्यादा लंबे समय तक रहे। और ये माना गया है कि जो लोग गोल्फ खेलते हैं या जो लोग टेनिस खेलते हैं तो जो उनके शॉट होते हैं, अगर उन्होंने कैफ़ीन का कंजप्शन किया है तो वो ज़्यादा एक्यूरेट हो जाते हैं। तो दोस्तों कैफ़ीन का जो कंजप्शन है वो ऐसा नहीं है कि वो इलीगल है, कैफ़ीन का कंजप्शन कम्प्लीटली लीगल है और वर्ल्ड वाइड एक्सेप्टेबल है। पर एक अमाउंट को, एक चीज़ को अगर आप ज़्यादा मात्रा में ले रहे हैं तो वो हमारे लिए नुकसानदायक होती है। तो जैसा कि मैंने आपको बताया कि अगर आप चार सौ मिलीग्राम से ज़्यादा कैफ़ीन का कंजप्शन कर रहे हैं तो वो आपकी बॉडी के लिए नुकसानदायक है और वो आपकी बॉडी पे साइड इफेक्ट देगा। पर उससे कम अगर आप कंजप्शन कर रहे हैं तो वो आपकी बॉडी को अलर्ट रखेगा, आपकी बॉडी के अंदर एंड्योरेंस बढ़ाएगा, आपके जो पेन परसेप्शन है उसको रिड्यूस करेगा। तो दोस्तों आज की वीडियो में मैंने आपको बताया कि किस तरीके से कैफ़ीन हमारी बॉडी पर अफेक्ट करता है और कैसे एक्सरसाइज करने से पहले अगर आप कैफ़ीन का कंजप्शन करते हैं तो वो आपके एंड्योरेंस को, आपकी एक्टिविटी को, आपके एक्सर्शन को रिड्यूस करता है, आपके एंड्योरेंस को बढ़ा देता है। दोस्तों कई सारे मेटा एनालिसिस इस कैफ़ीन पर और एक्सरसाइज पर हुए हैं, पर ये सारी स्टडीज़ हैं वो अभी तक इनकंक्लूसिव है और अभी भी इस टॉपिक पर एक्सपेरिमेंटल स्टडीज़ की ज़रूरत है ताकि इस टॉपिक पर और ज़्यादा से ज़्यादा बातें हमें पता चल सके। तो दोस्तों आज की वीडियो में मैंने आपको बताया कैफ़ीन के बारे में और कैफ़ीन हमारी बॉडी में कैसे वर्क करती है और कैसे एक्सरसाइज करते वक्त ये हमारी बॉडी के अंदर एंड्योरेंस को इम्प्रूव करती है, हमारे ड्राउजीनेस और हमारी बॉडी के टायर्डनेस को ये दूर करती है। दोस्तों कई सारे आर्टिकल कैफ़ीन और एक्सरसाइज के रिलेशन पर हैं जिसकी लिंक हमने हमारे डिस्क्रिप्शन बॉक्स पर दे रखी है। अगर आप वो आर्टिकल पढ़ना चाहते हैं तो ज़रूर से डिस्क्रिप्शन बॉक्स में जाके इन आर्टिकल्स को पढ़िए, आपको इस टॉपिक में ज़्यादा मज़ा आएगा पढ़ने में और ज़्यादा आपकी रुचि बढ़ेगी इस टॉपिक को जानने के लिए। तो दोस्तों आज की वीडियो में हमने आपको बताया कैफ़ीन और एक्सरसाइज के रिलेशन के बारे में। उम्मीद करता हूँ ये वीडियो आपको पसंद आई होगी। तो इस वीडियो के बारे में आपकी वैल्यूबल फीडबैक हमें नीचे कमेंट सेक्शन में देना बिल्कुल ना भूलें और अगर आपको आज की वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक, शेयर एंड सब्सक्राइब करना ना भूलें। Thank you for watching Physio Talk.